नमस्कार, मैं doctor soroj Kumar pandit आपको स्वागत करते हैं homeo inside में। Homeo inside my YouTube channel. आज के जो टॉपिक ले लिए थंबनेल में देख ही लिए होंगे कि बहुत सारे आप लोगों ने क्वेश्चन किए हैं कि सर नुफर जो है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए और उसके साथ क्या और एक लेने से मेरा काम बहुत जल्दी हो या तो स्ट्रांग हो, तो उसके बारे में बताइए। जो आज का जो टॉपिक लिए हैं उसी के बारे में बताएंगे। एक तो नुफर के बारे में बताएंगे और उसके साथ जो एक और दो लेना है, या तो एक यंग है तो क्या लेना चाहिए, अगर थोड़ा सा एजेड है, एजेड का मतलब चालीस से ऊपर पचास के ऊपर जो है उनको भी इसके साथ क्या लेना चाहिए और क्यों लेना चाहिए। एक बायोकेमिक भी बताएंगे साथ में, अगर ले लीजिएगा तो हमको लगता है कि अस्सी से नब्बे परसेंट तक आपको कवर कर जाएगा। थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन ज़रूरत होता है तो जब आप डॉक्टर के पास जाइएगा तो वो आपका फीचर्स देखेगा, उसके बाद वो मेडिसिन सेलेक्ट करेगा। जब तक आप डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हैं तब तक ये सेफली मेडिसिन लीजिए। कै दिन तक लेना है वो भी बताएंगे, कैसे करके लेना है वो भी बताएंगे। सुनते रहिए, पूरा सुन लीजिएगा तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा और काम भी होगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अगर हम नुफर के बारे में बताएं तो बहुत सारा वीडियो यूट्यूब में मिल जाएगा, लेकिन हम जो बताएंगे वो जिस्ट बताएंगे एवं बहुत अच्छा बताएंगे, जो कि आपको समझ में भी आए और किस स्थिति में इसको लेना चाहिए वो भी आपको समझ में आए। उससे पहले बोलें, आप अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो आपको हार्दिक स्वागत है, और जो बहुत दिनों से मेरा साथ जुड़े हुए हैं उनको बहुत ज़्यादा स्वागत है। और अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी लगे कि अच्छा है तो एक लाइक दीजिएगा और सब्सक्राइब करके रख लीजिए। ऑल बटन जो है उसमें ऑल में प्रेस करके रख लीजिए ताकि इस रिलेटेड जो भी वीडियो हम दे तुरंत आपको मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, नुफर किसको लेना चाहिए पहले तो वो समझ लेते हैं। देखिए, जिसका जो मेल का जो डिजायर है, जो शारीरिक जो एक चाहिदा होता है ना, चाहिदा होता है, शारीरिक मिलन का जो एक डिजायर होता है वो कॉम्प्लेक्स खत्म हो जाता है, मतलब है ये नहीं, और स्ट्रांग भी नहीं होता है, इरेक्शन भी एकदम खत्म। और दूसरा साथ की कुछ भी करके मान लीजिए इधर उधर बहुत कुछ देख के और पार्टनर के साथ बहुत कुछ करके अगर थोड़ा सा भी हार्ड हो जाता है, जब आप काम करने जाते हैं बस एकदम नरम हो जाता है, तो शर्मिंदगी आपको बहुत ज़्यादा आ ही जाता है। उसके बाद क्या होगा, बहुत जल्दी अगर थोड़ा बहुत हार्ड हो भी जाता है तो बहुत जल्दी निकल जाता है आपको, मतलब काम करने का कोई टाइम मिलता ही नहीं। ये और शर्मिंदगी की बात है। दूसरा क्या होगा, ऐसे ऐसे चलते चलते आपका जो धात है वो बहुत पतला हो जाएगा, थीन हो जाएगा, उसमें कोई सेंटेड नहीं होगा, कलर भी डिसमिस हो जाएगा, बहुत तरीके के हो जाएगा वो। और ऐसे पतला होते होते क्या होगा, जब आप लेट्रिन जाते हैं या यूरिन जाते हैं उसके साथ आपका धात निकलने जाता है। जैसे कि रसा नहीं होता है, चीनी को अगर बहुत ज़्यादा गढ़ा करके वो जो पानी पतला जैसा रहता है चिपचिपापन, वैसे आपको निकलते रहता है, यार मोटा गाढ़ा भी कभी कभार आपको निकल जाता होगा।
अगर आप शादीशुदा ज़िंदगी में हैं तो आपको बच्चा आने में परेशानी हो रहा है, आपका स्पर्म काउंट नील हो चुका है या तो फिर बहुत पुअर हो चुका है और नर्वस वीकनेस बहुत ज़्यादा है, जिसको नर्वस के चलते पार्टनर के पास जाने में आपको थोड़ा सा टेंशन हो रहा है और टेंशन के वजह से आपको इम्पोर्टेंस ही हो रहा है, तो फिर आपको ये मेडिसिन लेना चाहिए। और धीरे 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 ऐसे चलते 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 इतना धात आपको पतला हो जाएगा कि थोड़ा सा किसी के साथ बात करने की बात कीजिएगा या तो फिर दूर से भी किसी को देख ले रहे हैं, मतलब कोई गर्ल को, तो आपको निकल जा रहा है। मतलब हर कीमत पे आपको जो धात है वो ख़त्म हो चुका है, बहुत पतला हो चुका है, कोई स्टेबिलिटी नहीं है। धारण जो रहता है, मतलब उसको जो वेट करके रखना चाहिए वो आपको नहीं हो रहा है। तो इस स्थिति में आपको लेना चाहिए। एक हो गया ये जिसको नुफर लेना चाहिए। इसके साथ आप अगर यंग है तो आपके लिए भी हम लिख के रखे हैं, यंग अगर है तो फिर आपको क्या लेना चाहिए। आ, अच्छा, अगर आप यंग है तो यंग मतलब अठारह से ऊपर और तीस से नीचे या पैंतीस से नीचे अगर हो, शादीशुदा ज़िंदगी में हो, तो नुफार तो लेना है। कितना लेना है, कैसे लेना है वो तो बता देते हैं। इसके साथ आपको जो लेना है वो है, देखिए, जो बहुत ज़्यादा आप टेंशन में रहते हो, कोई कोई नहीं बोलते हैं कि सर हमको प्राइवेट पार्ट में जो है वो ब्लड नहीं जाता है, वो हार्ड नहीं होता है और स्पर्म में भी बहुत कमी है, बहुत ज़्यादा वीकनेस रहता है, इम्यून पावर मेरा है नहीं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, टेंशन रहता है, एंग्जाइटी रहते हैं, सैडनेस या डिप्रेशन में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा मानसिक तनाव है, कामकाज में बहुत ज़्यादा टेंशन रहता है, तो उसके लिए ये आपका एकदम वरदान जैसा काम करेगा। इसके साथ लेना है, उसका नाम है ashwagandha या वेथनिया। इसको लेना है, कितना पावर लेना है, मदर टिंचर ही लेना है, लेकिन के बूंद लेना है, कैसे लेना है आपको बता देते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप एजेड हो, वो तो गलत यंग, उसके साथ यंग को भी एक बायोकेमिक चाहिए, वो भी बता रहे हैं। अब एजेड के बारे में बता दें, नुफार तो लीजिएगा, लेकिन उसके साथ एक और है जो कि एक्चुअली जो थोड़ा सा उम्रदार हो जाने के बाद से चालीस से ऊपर साठ से नीचे हो जाना क्या है कि प्राइवेट पार्ट में ब्लड का कमी हो जाता है, हार्डनेस नहीं होता है, इम्पोर्टेंसी का शिकायत हो जाता है और मेंटली तनाव तो है लेकिन वहाँ पे कोई काम नहीं है, क्योंकि थोड़ा सा एजेड होने के बाद से वहाँ का जो मसल्स है, जो आर्टरी है, ब्लड जब फ्लो है वो थोड़ा कम ज़्यादा है। ये बहुत सारे कारण का हो सकता है, वीकनेस के कारण से हो सकता है, मेंटली डिस्टर्ब होने के बाद से हो सकता है, या तो फिर अंदर ही अंदर ही कोई बीमारी हो उसके कारण से भी हो सकता है। कोई भी कारण हो तो आप इसको ले, लेने से क्या होगा कि वहाँ को जो ब्लड सप्लाई है बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। ऐसे ब्लड नहीं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब वहाँ पर अगर ब्लड फ्लो बहुत बढ़ जाएगा, ऑक्सीजनेटेड भरपूर ब्लड अगर बढ़ जाता है तो फिर वहाँ का स्ट्रांगनेस बहुत बढ़ जाएगा, कड़ापन हो जाएगा और फिर आपका धात जो है बहुत देर तक आप धारण कर सकते हैं। मतलब आ, बोल लीजिए जितना आपको टाइम चाहिए उतना आपको टाइम मिल जाएगा, मतलब पार्टनर आपको जो है वो सेटिस्फाइड हो जाता है। लेकिन इसको लेना किसको है, 30 से ऊपर या 35 से ऊपर, 40 से ऊपर और 60 के बीच में, उन लोगों के लिए। उसका नाम है डामियाना। नुफार के साथ डामियाना ओल्ड एज के लिए, और नुफार के साथ यंग एज के लिए उसको क्या लेना है, विथिनिया या ashwagandha. अब विथिनिया ashwagandha यंग एज के लिए जो ले रहे हैं उसके साथ एक और चीज़ ले लीजिएगा, वो है अगर आपका सीमेंट का कोई प्रॉब्लम हो रहा है, धात का कोई पतला हो गया, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं हो रहा है, क्विक निकल रहा है, तो आप titanium titanium 3x लिख देते हैं, यहाँ देख लीजिएगा, उसको लीजिए। अब लेना कैसा है, कोई कोई बताएगा नुफार को और ashwagandha को एक साथ मिला लो और ले लो। देखिए ऐसा मत कीजिएगा, कोई भी मेडिसिन को मिला के मत लीजिए, मिलाने से बहुत काम आता है, ऐसे हमको पता नहीं, कोई कोई बोलते होंगे, लेकिन हमको अलग अलग से ज़्यादा उसका एक्टिवनेस बढ़ जाता है, वो काम आया, वही बता रहे हैं। देखिए आप अगर यंग हो तो आपको क्या करना है, मतलब 35 से नीचे 18 से ऊपर अगर हो तो 20 बूंद करके, अब मान लीजिए एक नंबर नुफार, एक नंबर को तो नुफार को नहीं, एक नंबर ashwagandha को रखिए, दो नंबर में नुफार को लिख लीजिए ऊपर में, एक नंबर ashwagandha, दो नंबर हो गया नुफार। उसको क्या करना है, ashwagandha को 20 बूंद करके हाफ कप गुनगुना पानी में सुबह दोपहर शाम खाना खाने से पहले ले लीजिए, और नुफार को दो नंबर वही 20 बूंद हाफ कप पानी में, गुनगुना पानी होगा तो अच्छा है, और सुबह दोपहर शाम खाना खाने के आधा घंटा बाद ले लीजिए। आप जो बताए हैं कि टिटानियम आपको लेना है तो titanium 3x को लेना है, तो दे देंगे, वही कंपनी लीजिएगा। तो चार गो गोली करके समूचा दिन में तीन बार लीजिए, चूस चूस के खाना है, लोजेंस जैसे चबा के या गिल के नहीं खाना है। जितना देर जीभ में रहेगा उतना देर आपका अच्छा है, काम करेगा बहुत अच्छा। तो इसको खाना खाने से आधा घंटा बाद ही लीजिए। अब नुफार भी बाद में है और ये भी बाद में है, तो 10-15 मिनट फिर गैप कर लीजिएगा। नुफार खाने के 10-15 मिनट बाद फिर इसको आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये यंग एज के लिए। अब आते हैं ओल्ड एज के लिए। ओल्ड एज मतलब 35 से ऊपर 60 से नीचे ऐसा है, तो आप क्या कीजिएगा, नुफार को पहले रखिए, मतलब नुफार एक नंबर, डामियाना दो नंबर। नुफार को क्या करना है, वही 20 बूंद हाफ का पानी में, गुनगुना गर्म पानी होगा तो ठीक है, सुबह दोपहर शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले लीजिए इसको। और डामियाना को 20 बूंद आधा कप पानी में, गुनगुना पानी में सुबह दोपहर शाम खाना खाने से बाद में लीजिए, आधा घंटा बाद लीजिए। दो हो गया। और एक बायोकेमिक बताते हैं उसके साथ, वो है testes 3x लेना है, दे दे तस्वीर दे देंगे यहाँ पर, देख लीजिए, वही वही तो मंगवाइएगा। चार गो करके समूचा दिन में तीन बार खाना खाने से आधा घंटा बाद। अब डामियाना भी बाद है और ये भी बाद है, तो उसमें फिर 20 मिनट या 15 मिनट गैप करके ले लीजिए तो आपको काम 100 परसेंट तो होगा नहीं, लेकिन 80 से 90 परसेंट ज़रूर आपको हो जाएगा और बहुत अच्छा काम करता है। 80 से 90 परसेंट आपको कवर कर जाएगा। फिर भी अगर एक दो महीना में आपको ये काम नहीं हो रहा है तो जानिएगा कि घर शरीर में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, आपको डॉक्टर दिखाने का ज़रूरत है, कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन आपको ज़रूरत होगा, उसके साथ ही ले लीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट तक आपको काम हो जाएगा। अगर हमसे भी कोई ट्रीटमेंट ज़रूरत हो तो यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर जाएगा, वहाँ पर आपका नाम एड्रेस लिख के भेज दीजिए, मेरा लड़का लोग आपसे संपर्क करेगा। दूसरा कोई दूसरा भी वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो फिर आपको वीडियो बना के हम देंगे। थोड़ा देर हो सकता है लेकिन आपको मिलेगा। और सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि इस रिलेटेड जो वीडियो आपको दे आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.